नमस्कार मैं दिवयत धराधर 30 खबरों में आपका स्वागत है चली जानते हैं देश प्रेदेश केप्ता के प्रमुख खबरों को बिहार के सिक्चा मंत्री चंद सेखर एक बार फिर चर्चा में पहले रामतरित मानस को लेकर तरह तरह के बयान देकर वो सुर्कियों में थे और इस बार सीम नितीश कुमार को पैड चूकर आसिरवाद लेने की बात चर्चा में है इस पर सिक्चा मंत्री चंद सेखर ने अप निती तलासने की कोसिस ओची मानसिक्ता की हद है। उन्होंने बताया है कि बिहार बोट के अध्यक्त चानंद के सोर की ओर से दी गई मियाद के अंतिम दिन यानि सुक्रवार एक्षिस मार्च को रिजल्ट जारी हो जाएगा। जानकारी एक कानूनी मामलों के कवरेज करने वाली वेबसाइट पर रिपोर्ट में दी गई थी। सारे मोदी सरनेम वाले चोड है 2019 में राहूल गांदी ने या बयान दिया था। इसके बाद अभी हाल में गुजरात के सूरत के एक अधालत ने दो साल की उन्हें सजा सुनाई है। के बाद उनकी लोकसभा सदसता भी समाप्त हो गई है। इसके बाद भी या मामला उनका पीछा नहीं छोड़ रहा है। गुजरात के बाद अब पटना की एक अधालत ने राहूल गांदी को इस मामले में समन किया है। और उन्हें 12 अप्रेल को हादिर होने के लिए भी कहा है। महान मोड समराग की जैनती के अफसर पर जर्यों के ओर से पटना में आयोजित समारों को सम्मोदित करते वे सीम नितीस कुमान ने लोगों से भगवा पार्टी के प्रयासों के खिलाब सतर्क रहने को कहा है। करे का उसका सिंगहासन बरा मजबूत रहता है विपक्षियों को पता ही नहीं लग रहा है कि किधर जा और क्या करें। आर्थिक तंगी के कारण इंजिनियरिंग अत्वा मेडिकल की तयारी के लिए कोटा और दिल्ली जैसे सहरों में नहीं जा पाने वाले पिच्रे और अति-पिच्रे वर्ग की चातना पटना में ही तयारी कर पाएंगे इसके तयारी भी कोटा दिल्ली की तरह ही करवाई सिरुमानी गुरुद्वारे प्रबंदक कमेटी के अध्यक्ष एड़्वॉकेट हरजिंदर सिंग धामील स्री अकाल तक्त साहिब के जत्यदार या ग्यानी हरप्रीत सिंग के संदेश को ट्वीटर से हटाने की निंदा कि उन्होंने यह भी काए कि जत्यदार पर अपनी ट तक सांत रही केंट सरकार फ्रंट पर आ गई ग्रे मंत्रॉले ने सुप्रीम कोट के फैस्टले को एतेहासिक करार देते वे कहा है किसे सहारा समुगी चार सहकारी समीतियों के हजारों निवेसकों को पैसा वापस मिल पाएगा दरासल मंत्रॉले के तरफ से त्यारी विग्य रप्ति में कहा गया है कि सा कारिक्ता मंत्रॉले की याचिका पर सुप्रीम कोट ने सहारा से भी रिफंड अकाउंट में से चार समीतियों को दस करूर रुपे लोटाने का आदेश दिया है रक्षामंद विराजनाद सिंग ने कहा है कि भारत की एकोनॉमी पिछले कुछ समय में काफी बहतर हुई है जो दुनिया के लिए उधारन बन सकती है उन्होंने कहा है कि रेटिंग एजिंचू के मुताबिक भारत 2027 में दुनिया की टॉप 3 एकोनॉमी में सामिल हो जाएगा उन्होंने ये भी कहा है कि अमरित काल के समापन याने आजादी के 100 साल होने तक भारत दुनिया की टॉप एकोनॉमी बन जाएगा आगे उन्होंने बताया है कि GST और इंकम टेक्स के कलेक्शन में जो भरोतरी हुई यह वो कुछ साल पहले यह तक कल्पना से परे था किन सरकार ने दुलब बिमारियों के इलाज के लिए वेक्तिगात उप्यों के लिए आयादित विसेश्टिक इत्सा उद्धिस्टों के लिए सभी दवाओं और भोजन पर बुनियादी सीमा सुल्क में छूट दिया आपको बता दे कि आयाद सुल्क में छूट एक अप्रेल 2003 से लागू हो जाएगी इसके बाद दिलाव भोगता आयोगने सैफ अली खान प्रभास प्रिति सेनन फिल्म के निर्माता निर्देशक और निर्माता कमणी टी सीरीज के खिलाफ नोटिस जारी किया है पूरे मामले के पैरवी मानवाजिकार अधिवक्ता एसके जाग कर रहे है अधिवक्ता इसके अधिवक्ता के लिए हंदेशों से सामरिक रूप से बातचीत कर ऐसी करम विवा आज यूके के साथ सामरिक महत्व की बैटक में हिस्सा लेंगे मीडिया में चले ख़बरों के मुताबिक सूत्रों के अनुसार ऐसा माना जा रहा है कि इसी बैटक में डोबाल अपने समक्ष से 19 मार्च को भारतिय उचायोग पर हमले का मामला उठा सकते हैं इसरों ने अपने आर्ट और्बेशन सेटलाइट की मदब से प्रित्वी की तस्वीर को कैप्टर कैस इसरों के सेटलाइट को ओसन सेट 3 के नाम से भी जाना जाता है सेटलाइट की ओर से उपलप्त कराएग बदादी के सेटलाइट की ओर से इस तस्वीर को लेने के लिए ओन बॉर्ड ओसन कलर मॉनीटर का प्रियोग किया गया है। कि जनली बताते वे कहाए कि कई वैस्विक चुनौतियों की बावजूत देश सबसे तेजी से बढ़ती प्रमुक अर्थववस्ता बन गया है। करने वाले और क्रियानवित करने वारे अधिकारी भी के अपना पैसा सेर बाजार में लगा कर मुनाफ़ा कूट रहे हैं। सरकार ने अब इसी की परताल सुरू कर दी है। हर महीने की पहली तारीक को कई बरे बदलाव देखने को मिलते दिन में से कई आपके फाइनेंसिल हेल्थ को प्रभावित करने वाले साबित होते हैं दो दिन बाद अप्रेल का महीना शुरू हो रहा है और इसके साथ ही शुरुआत होने जा रही है बदलावों के लिए स्थोरी लंबी होने जा रही है एक अप्रेल 2023 से गैस स्लेंडर के दाम में बदलाव देखने को मिल सकता है तो वहीं सोने की बिक्री को लेकर भी नया निया महीने सुरू होते ही लागू हो जाएगा भोपाल आ रहे है प्रधान मंत्री नरींदर मोदी के आगमन को लेकर भोपाल में पहला military force ने मोचा संभाल लिया हर कत्विदी पर बारिके से नजर रखी जा रही है वही संदिक ज़र आने पर तलास भी ली जा रही है बतादी कि प्रिधान मंत्री नरेंद मोदी राजधानी भोपाल में रोजित होने वाले सेना की महत्वपून बैठक में सामिल होने के लिए एक अप्रेल को राजधानी आ रहे हैं प्रिधानमंदिक नरिंद मोदी ने गुरुवार को कहा है कि उन्होंने NXP के CEO कर सिवर से मुलाकात की और सेमी कंड़क्टर से वा इनोवेशन को लेकर दुनिया में बदले परिदिरिस्टे पर चर्चा भी की है बता दिक NXP की ओर से कहा गया है कि हम अपने टेक सॉल्यूशन के मादियम से इनोवेशन और सकरात्मक बदलाव लाने के लिए प्रतिबद हैं सोशल मीरिया पर एक तस्वीर तेजी से वाइरल हो रही है इसमें कॉंगने सांसत सोनिया गांधी के पैट चूता हुआ एक सिक सक्स नजर आ रहा है इस तस्वीर को लेकर इंटरनेट यूजर्स ये दावा कर रहे हैं कि सिक सक्स कोई और नहीं बलकि भारत के पूर प्रिजान मंतरीन मनमोहन सिंग है जो सोनिया गांधी के पैट चूते नजर आ रहे हैं वाइरल तस्वीर को लेकर जब चानबीन शुरू हुई तो यह बात सामने आएकि ये तस्वीर जूटी है भारत सरकार डिफेंस की ओड़ और मजबूत करने के लिए कई तरह के प्लैन बना रहा है अब सरकार ने तीन बरी डील की है रक्षा मंच्वाले ने तीन बरी डील 5,400 करोर रुपय में की है सिब भारत का डिफेंस और मजबूत होगा तीन हजार करोर रुपे की सबसे बड़ी दिल भारती आर्मी के लिए New Space India Limited के साथ किये जिसके तरहत Advanced Communication Satellite तयार किया जाएगा इंकम टेक्स रिटर्न दाखिल करने की प्रकिरिया के सुरुवात जल्द ही होने वाली अगर किसी की कमाई टेक्सिबल इंकम से जाता है तो उन लोगों को इंकम टेक्स दाखिल करना होता है वरतमान में देश में इंकम टेक्स दाखिल दो रिजीम के हिसाब से किया जाता है पूराना टेक्स रिजीम और नया टेक्स रिजीम अगर कोई सक्स ने टेक्स रिजीम के हिसाब से टेक्स डाखिल करता है तो उसे 7 लाख रुपे तक की सहराना कमाई पर टेक्स में छूट मिल सकती हाला कि ने टेक्स रिजीम में इंवेस्टमेंट का लाब नहीं उठाय जा सक जर्वन विदेश मंत्वाले के एक प्रवक्ता ने कहा है कि हमारी जानकारी के अनुसार राहूल गांदी फैसले के खिलाफ अपील करने के इस स्थिती में इसके बाद ये साफ हो जाएगा कि क्या ये फैसला कायम रहेगा और क्या उनके इस असना देश के निलंबन का कोई बता दे कि ललित मोदी ने एक के बाद एक ट्वीट कर राहूल गांदी के खिलाफ हमला बोला था और कहा था कि वह उन्हें यूके की कूर्ट में ले कर जाएंगे यूद कॉंग्रेस के अज्जक्ट बीवी सरी निवास ने बीजेपी आईटी सेल के चीफ अमित मालविय को मानहानी नोटिस बिजाया उन पर केंजे मंसी स्मिर्थी इरानी को लेकर अपमान जनक बयान बजी करने का आरोप लगाया था पर उसी देश पाकिस्तान सरकार का ट्वीटर अकाउंट अब भारत में लोग नहीं देख पाएंगे पाकिस्तान सरकार के ट्वीटर अकाउंट को भारत में ब्लॉक कर दिया गया, गुरुवार को सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक नोटिस के मुताविक ट्वीटर ने कानूनी मांग के जवाब में पाकिस्तान सरकार के अकाउंट को भारत में ब्लॉक किया है, बता दे कि आज के मलहोत्रा नुन्नु गोलु कुमार अभिसेक राज रवी संकर एम्डी साकीर उसेन अन्वर करीम खान अर्जुन राम संजय चौद्री और नौसाद अंसारी अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर आज का सवाल है आपका पसंदीदा खेल कौन साथ आप अपना जवाब आज के लिए इतना ही धन्यवाद